Assalamualaikum दोस्तों मैं बिलाल जफर शो से आज आपको दिखाता हूँ Embassy Lodge Embassy Lodge बहुत ही पॉपिलर इसलामबाद का होटेल है Wedding Functions के लिए सब्सक्राइब कीजिए बिलाल जफर शो को Electronics, Construction और Tech Updates के लिए और प्रेस कीजिए बेल आइकन को बेहतरीन informative वीडियो और Vlogs वकपर देखने के लिए आप में से काफी सारी ओडियन्स Wedding Functions के लिए Halls को बुक कर रही है तो उनके लिए बहुत ही जबरदस्त informative वीडियो होगी जल्दी से इसको लाइक कर दें क्यूंकि आज का लाइक्स टाकेट है 5,000 लाइक्स का अगर 5,000 लाइक्स हो गए हो तब भी लाइक कर दें तो चले मैं आपको एंटरंस से लेकर चलता हूं यह एंबसी लोज की एंटरंस है काफी अच्छा पार्किंग एरिया है इनके पास मैं आपको इनके रेट्स भी बताऊंगा और यह कि अगर आप खाना फूद अरेंज करते हैं या इनसे करवाते हैं तो क्या डिफरेंस पड़ता है दोस्तों पहले मैं आपको इनके हॉल्स की कपैसिटी बता देता हूं इनके पास हैं हॉल्स एक सो लोगों के लिए दो सो लोगों के लिए तीन सो लोगों के लिए और चार सो लोगों के लिए इन में से कोई साभी हॉल आप बुक करें उसमें अगर आप बीच में सेपरेशन करवाना चाह रहे हैं जैंट सो लेडिस के लिए तो वो करवाई जा सकती है रेट्स डिपेंट करते हैं मेन्यू के उपर अगर मेन्यू में आप सिर्फ चिकन कॉर्मा रखते हैं तो 1000 रुपीज पर हैट चार्ज करेंगे लेकिन ऐसे मेन्यू में जिसमें माटन कॉर्मा हो चिकन रोस्ट बोटी नान हो चावल हो सीख कबाब मीठे में खीर और कुलाब जामन हो और कुछ सैलेट्स हो और ड्रिंक्स हो तो आपको 1600 रुपीज पर हैट चार्ज किया जाएगा चाहे कोई सा भी आप इन में से होल बुक करादे डेकोर की बात करते हैं तो डेकोर स्टार्ट होता है तेन थाउजन रुपीज से और वो कितना भी उपर चाहसेता है इवन दो लाग का भी स्टेज होता है डिपेंडिंग अपॉन के आपकी क्या प्रेफरेंसिस और चॉइसेज हैं अगर आप रेयल फ्लावर्स का सारा डेकोर करवाएंगे तो वो कहीं ज्यादा एक्सपेंसिव होगा आर्टिफिशल फ्लावर्स से तो डेकोर की अरेंजमेंट के लिए आपको एक बुकलेट दिखाएंगे उसमें आप डिजाइन को देखकर अपनी मज़ी का डिजाइन पसंद करेंगे और अकोर्डिंग आपको बता दिया जाएगा कि इस डेकोर के क्या चार्जिस एड होंगे तो अगर आप बिकुल डेकोरेशन नहीं करवाते तो फिर कोई चार्जिस उसके नहीं होंगे लेकिन मिन्मम डेकोरेशन भी 10,000 रुपीस से स्टार्ट होगी है मैंने आपको मेन्यो के हिसाब से रेट्स बता दिये अब बात करते हैं टाइमिंग की तो दोस्तों आप दिन में भी फंक्शन कर सकते हैं और रात में भी फंक्शन कर सकते हैं अगर दिन में function करते हैं उसका एक benefit आपको ये होगा कि रात के function के हिसाब से एक घंटा time आपको ज्यादा मिल जाता है यानि कि अगर आप दिन के वक्त शादी का arrangement करते हैं embassy lodge में तो आपको बारा से लेके चार बजे तक का time मिलता है अगर आप रात का function रखते हैं तो टाइमिंग होते हैं 7 o'clock to 10 o'clock मतलब रात के 7 बजे से लेके 10 बजे तक का function होता है सिफ 3 घंटों का दोस्तो इस वीडियो में तो मैं आपको embassy lodge का शादी hall ही दिखा रहा हूँ लेकिन आपको ये बताता चलूँ के embassy lodge इसलामबाद में वाके हैं और इसमें guest rooms और suites हैं आप किसी भी purpose के लिए embassy lodge को book कर सकते हैं मैंने एक बार IELTS का exam भी embassy lodge में ही दिया था क्योंकि British Council ने embassy lodge को book किया था IELTS का exam देने के लिए इसी तरह से different किसम के functions यहां पर होते रहते हैं तो आज चले मैं आपको शादी hall दिखाता हूँ साथ ही मैं यह भी वाज़े कर दूँ कि मेरी audience में अगर कुछ लोग हैं जिनके अपने शादी halls हैं और वो दिखाना चाहते हैं मेरी audience को आगे आने वाले शादी के season के लिए तो मुझे description में दिये गए number पर whatsapp message करें मैं आपसे contact करूँगा और अगर मुझे आपका hall पसंद आएगा तो मैं उसको अपने channel पर दिखाऊँगा चार्जिस वही आपको पे करने है तो अगर आप दिन में करते हैं तो आपको एक घंटा ज्यादा मिल जाता है यह दो के रेड़ कार्पेट है यहां पर बड़ा मज़े का साथ में डेड़ सिल्क की डेकुरेशन की हुई है थोड़ा ग्रीन बेल्ट है यहां पर इसारी एंटरंस है में होल की यह दखिए काफी खुबसूरत है यह आप अंदर जाते हैं यह देखिए डेकॉर यह आपको मैं स्टेज डेकुरेशन दिखाता हूँ आर्टिफिशल फ्लावर्स से है आर्टिफिशल फ्लावर्स है लेकिन ओरिजिनल लुक है इनकी यह साथ में साउंड सिस्टम है यह मैं आपको टेबल और चेर्ज का डेकॉर दिखाता हूँ गोर करें रेशमी कपड़ा है उपर गॉल्ड और वाइड का कॉंबिनेशन है ग्लासेज और टिशू पेपर्स के डिजाइन देख ले और हर टेबल के ओपर एक डिश है डिश के अंदर क्या है देखते हैं डिश के अंदर अभी तो कुछ भी नहीं है सेंट्रल हीटिंग सिस्टम है यह वर्टिकल एयर कंडिशनर्स डेकोर आप देख लें अंदर का सिलिंग लाइट फॉल्स सिलिंग अगर पार्टिशन करवाना चाहें तो पार्टिशन भी हो जाएगी स्लोरिंग देख लें पिलर्ज खाने की टेपल्स आपको मैं दिखाता हूँ इसमें क्या है नहीं गुलाब जामन है बड़े मज़े के बहुत मज़े के गुलाब जामन है अच्छा यहां पर एक टेबल है एकोर टेबल है यही मेन अट्रेक्शन होती है सब लोग यही दिखना चाहते हैं के टकोर में किस तरह से चीजे सची हुई है एंटरंस पर लोग खड़े एस्प्शन के लिए और मैं आपको बैक साइट में दिखाता हूँ सब लोग इनी माइनूट टीटेल्स को देखना चाहते हैं अभी आपको वाश्रूम अरिया भी दिखाऊंगा यह देखिये यहां पर फोटो सेशन के लिए अच्छी जगा है अगर किसी ने तस्वीरें खिचवानी हो यह वाश्रूम एड'REा है, मेन हॉल के अन्दर ही साथ में प्राइडल रूम है। अगर किसी ने थोड़ा बात मेक अप औरंट टैच-अप करना है यह वह कर सकना है यह भी में आपको दिखा देता हूं मैं अ म्हीं को ठजॅ चाहता दिखिये आग तहकार दी गई है चले मैं अब आपको वाश्रूम दिखाता हूँ ये हॉल की क्या कपैसिटी है और कितने में होता है कितने टाइम के लिए वो जानने के लिए पूरी वीडियो देखते रहे जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया चले मैं आपको वाश्रूम दिखाता हूँ अश्शा हूँ श्यवाँ लेगता है चाही देखेता है हुआ है तुसक्राइब सेवेंटी होगों की अर्चमेंट है अब मैं आपको चुटी दे में रेट्स बताऊंगा हुआ और चले सारा कुछ को कभर कर ही लिया है जिसमें सीटिंग अरेंजमेंट है, खाने की अरेंजमेंट है, वाश्रूम एरिया, स्टेज डेकोर, सीलिंग, फ्लोर, सब कुछ आपको तिका दिया तो आप हम बात करें हैं रेट्स की यहां पर खाने की रेंजमेंट ऐसे हैं कि हर टेबल पर इंडिविजुली आप देख रहे हैं कि डिश पड़ी हुई है, तो सब लोग अपने अपने टेबल्स पर खाएंगे, इसका फाइदा यह होता है कि लोग हर बड़ी में ज्यादा नहीं डाल लेते, रिस्क को जाया नह करते हैं और काफी कन्विनियंट रहता है इधर से डाला इधर से खा लिया तो खाने का भी आपको रिव्यू दूंगा कैसा है तो दोस्तों यह थी इंफोर्मेशन टाइमिंग की रेट्स की और हॉल्स की कपैसिटी की बागी डेकोरेशन आपने जैसी इस वीडियो में देखी उससे भी ज्यादा अच्छी आप करवा सकते हैं लेकिन आपको कहीं ज्यादा उसके चार्जिस बेए करने पड़ेंगे उमीद करता हूँ आपको यह काफी डीटेल और इंफोर्मेटिव और अच्छी वीडियो लगी होगी अगर आप इमपैसी लोज को कंसिडर कर रहे थे तो यह वीडियो आपको डिसाइड करने में हेल्प करेगी अगर मेरी ओडियन्स में से कोई मोटेल मैनेश्मेंट में है या चाहती है कि मैं उनका वड़ी होल आकर दिखूँ उसको फिल्म करूँ और ओडियन्स को दिखाऊं तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में दिये गए नमबर पर वाट्सैप मेसेज कर सकते हैं या कॉल करके अगली वीडियो में तब तक के लिए अला हाफिज